Hello friends, welcome back to my YouTube channel. हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ एक डायन की स्टोरी। ये कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आप लोगों को ये भी पता होगा कि डायन अपनी सिद्धियाँ प्राप्त करने के लिए किसी भी हद तक चली जाती हैं और जब उनका लास्ट साधना जो होता है, तंत्र विद्या, जब वो लास्ट पहुँच जाती है तो उसे अपने बेटे या पति की बलि देनी होती है और उसे मार करके उसके दिल को निकाल करके वो सब मिल करके जितने उनके ग्रुप की होती है वो खा जाते हैं। तभी उनकी साधना पूर्ण होती है और उससे पहले उनकी साधना पूर्ण नहीं होती है। और जो उनमें से ये जब सीखती हैं वो और ये बलि जब वो नहीं देती हैं तो वो पूर्णतः पागल हो जाती हैं। तो चलिए कहानी स्टार्ट करते हैं कि कैसे rechal और Rajiv की ज़िंदगी में क्या-क्या बदलाव होते हैं। Rajiv जो होता है वो एक गरीब परिवार से था और लेकिन वो बहुत खुशमिजाज लड़का था। वो अपनी पत्नी के साथ खुश था और उसका एक बेटा भी था, आशीष। ये तीनों बहुत खुश थे और आशीष बड़ा हो चुका था। तो rechal कहती है कि अब आशीष की शादी कर देनी चाहिए और उन लोगों ने आशीष के लिए एक लड़की सेलेक्ट किया और आशीष की शादी वो कर देते हैं। शादी होने के बाद थोड़े दिनों तक सब कुछ ठीक रहा, लेकिन एक दिन Rajiv सोया हुआ था कि अचानक से उसकी नींद खुल जाती है। उसे ऐसा लगता है कि उसे अजीब सी आवाज़ सुनाई देती है और आ-, Rajiv की आंखें खुल जाती है और वो क्या देखता है कि उसके सीने पे एक बिल्ली बैठी हुई है, बिल्कुल काली बिल्ली, और वो उसे घूरे जा रही है, घूरे जा रही है, घूरे जा रही है, कंटिन्यू अजीब तरह की नज़रों से। वो झटकारता है उसे हाथ से और उठ के बैठ जाता है। वो बहुत ज़्यादा डर गया था कि ये बिल्ली जस्ट मेरे सीने पे बैठ के क्या कर रही है, इतना ज-, बेड के नीचे भी बैठ सकती थी, ऊपर भी बैठते हुए ये मेरे पे क्यों बैठी। वो थोड़ा सहम जाता है, डर जाता है और वो बिल्ली वहाँ से भाग जाती है। कि तभी उसे बेड पे rechal नहीं दिखती है। वो घबरा जाता है कि rechal इतनी रात को कहाँ गई। फिर वो सोचता है कि वो हो सकता है वॉशरूम तो घर पे नहीं है, बाहर फ्रेश होने गई होगी, और ये सोच करके वो सो जाता है। जब वो सुबह उठता है तो rechal से पूछता है कि तुम जब बाहर गई थी तो मुझे उठा लेना चाहिए था ना, इतनी रात को अकेले मत जाया करो, अगर कहीं ऊंच नीच हो गया तो। तो rechal कहती है मुझे डर नहीं लगता है और अब से मैं आपको उठा लूँगी, आप निश्चिंत रहिए। ये कह कर के वो अपने काम में बिजी हो जाती है।
Rajiv सोचता है ठीक ही कह रही, कोई नई बात तो नहीं, वो पर डे जाती है। और नेक्स्ट डे ऐसा होता है कि Rajiv सोया हुआ था और फिर से उसकी नींद यही उसी समय पे खुलती है और फिर से वो देखता है कि यहाँ पे rechal नहीं है। वो बहुत ज़्यादा डर जाता है। इस बार वो सोचता है इसका पेट तो ख़राब नहीं हो गया है या फिर कुछ ऐसा खा तो नहीं ले रही है जो इसे कंटिन्यू आज दूसरा दिन। तो Rajiv को फिर से अजीब सा फीलिंग होता है। उसे ऐसा लगता है कि मेरे सीने पे कोई बैठा हुआ है। वो फिर से उसकी नींद खुल जाती है और ये देख करके वो बिल्कुल से डर जाता है कि फिर से एक काली बिल्ली उसके सीने पे बैठी हुई है और उसे घूरे जा रही है, घूरे जा रही है। वो इस बार बुरी तरीके से डर जाता है, उसे झटकारता है और बैठ के खड़ा हो जाता है। और इस बार उसने ऐसा झटका दिया उसे कि वो फेंका गई थी। तो उठता है और फिर देखता है कि rechal नहीं है। वो डर जाता है कि rechal की तबीयत लगता है सही नहीं है, इसके लिए वो पर डे यहाँ चली जाती है, मुझे उठाना चाहिए उसे या बताना चाहिए, मैं उसे डॉक्टर के पास लेके जाता। rechal आती है, आ, Rajiv कहता है कि क्या बात है जो तुम रोज़ चली जा रही हो, मुझे नहीं कहती हो, अगर कुछ गड़बड़ है तो बताओ ना। तो वो कहती कुछ भी गड़बड़ नहीं है, और वो थोड़ा लंगड़ा के चल रही थी। तो कहता है कि तुम्हारे पैर में चोट कैसे लगा? वो कहती है कुछ नहीं, मैं थोड़ा स्लिप कर गई थी। वो कहता है अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। कि नेक्स्ट रात को ऐसी बात होती है कि उसके घर के आंगन में अजीब तरह से बिल्ली घूमे जा रही थी, घूमे जा रही थी। वो अजीब तरीके का बिहेव कर रही थी और वो अजीब तरीके से रो भी रही थी। वो रो रही थी या चीख रही थी, ये आशीष की पत्नी समझ नहीं पाती। उसे बहुत डर लगने लगा था कि आखिर माजरा क्या है, ये बिल्ली मेरे घर में इस तरह क्यों कर रही है। काफ़ी ऑड बिहेवियर था उस बिल्ली का। ये देखने के बाद वो डर जाती है। वो आशीष से कहती है कि आप लोग नोटिस नहीं कर रहे हो, ये बिल्ली को मैं देख रही हूँ कि पर डे अजीब तरह की हरकतें करती है आने के बाद, और मैंने नोटिस किया है कि जब मम्मी जी नहीं होती हैं उसी समय ये बिल्ली घर पे आती है। तो आशीष कहता है कि बिल्ली ये कभी भी आएगी, इसमें सोचने वाली कौन सी बात है। तो वो कहती है कि सोचने वाली ये नहीं है, सोचने वाली बात ये है कि इसकी हरकतें मुझे नॉर्मल नहीं लगती है। तो आशीष कहता है कि तुम्हें क्या समझ में आ रहा है? वो कहती है पता नहीं, मुझे ऐसा लगता है कोई जादू टोना कर दिया है क्या। वो कहता है तुम्हारे दिमाग में ये सब क्या चल रहा है। फिर वो कुछ नहीं कहती है और वो ये फील करती है कि मम्मी डे, मम्मी जी जो होती हैं वो पर डे कहाँ चली जाती हैं। अब उसे थोड़ा ऑड लगने लगा था और उनकी बिहेवियर में उसे कुछ चेंजिंग आता हुआ दिख रहा था। तो वो थोड़ा डर जाती है कि आखिर बात क्या है, मम्मी जी पर डे रात को क्यों जाती है उसके दिमाग में, क्योंकि वो नोटिस करने लगी थी और उसने एक दिन ऐसा देखा कि वो भी पीछे पीछे चल पड़ती है। इधर मम्मी जी जा रही हैं और rechal, rechal की जो बहू है वो भी पीछे पीछे जा रही थी। तो अचानक से मम्मी जी पलट के देखती हैं, पर वहाँ कोई नहीं था। वो छिप जाती है आशीष की पत्नी, और वो जाते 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 एक ऐसे स्थान पे जाके पहुँच जाती है rechal, जहाँ पहले से ही आठ दस औरतें खड़ी थी। और आशीष की पत्नी ये देख करके चौंक जाती है कि इतना सन्नाटा और इतना एकांत जगह में मम्मी जी क्यों जा रही हैं और वहाँ पे जो औरतें हैं वो क्या कर रही हैं। वो छिप जाती है वहाँ पे, और छिप जाने के बाद वो जो देखती है बस देखती ही रह जाती है। वो देखती है कि सारी औरतें इकट्ठा हो गई हैं और सब ने अपने कपड़े उतार दिए हैं और सब उतार करके कपड़े को एक जगह रख देती हैं और वो सब नग्न अवस्था में वहाँ पे दीपक जलाती हैं और एक बिल्ली होता है उसके सर पे एक दिया रखा जाता है और वो सब मिल करके वहाँ पे अजीब तरीके से कुछ तंत्र मंत्र पढ़ रही थी और डांस कर रही थी। और उन्होंने अपने तंत्र विद्या से वहाँ एक पीपल का पेड़ था उसे भी उठा दिया। ये देख करके आशीष की पत्नी की आंखें फटी की फटी रह जाती है और वो लोग बात कर रही थी कि अब तुम्हारी साधना पूर्ण हो चुकी है और अब जो है या तो तुम्हें अपने बेटे की बलि देनी होगी या अपने पति की। तो rechal कहती है कि मैं अपने पति की ही बलि दूंगी, बेटे की बलि नहीं दे सकती हूँ क्योंकि मैं उसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ। तो वो लोग मान जाती है। वो लोग कहती है कि अच्छा ठीक है, लेकिन ये सिद्धि तुम्हें कल के कल ही करनी होगी। और ये सब बातें जो हैं वो आशीष की पत्नी सुन रही थी। ये वो तैयार हो जाती है rechal, कहती है ठीक है ये अगला सिद्धि मैं कल ही दूंगी। और वो सुनने के बाद आशीष की पत्नी बहुत बुरी तरीके से डर जाती है और वो जो भयानक चेहरा उनके सामने आता है, वो लोग अपने असली मतलब तंत्र विद्या जब वो कर रहे थे तो अजीब तरीके से उनके चेहरे जो हैं बदल जाते, वो भयानक तरीके से डांस कर रहे थे और कुछ तंत्र मंत्र पढ़ रहे थे। ये देख करके वो इतनी बुरी तरीके से डर जाती है और वो झाड़ी के पीछे बेहोश हो जाती है। और बेहोश होने के साथ सुबह हो जाती है और वो लोग वहाँ से हट गए थे, उन्हें इस बात की भनक नहीं थी। सुबह होती है जब वहाँ पे कुछ गाय भैंस चराने वाले जो जाते हैं, तो उन्होंने देखा कि वहाँ पे आशीष की पत्नी बेहोश पड़ी है। वो एक बूढ़े अंकल थे, उन्होंने उसे उठाया कि बेटी तू यहाँ, तो वो कहती कि हाँ मैं फ्रेश होने के लिए आई थी और अचानक से मुझे अजीब लगा, मैं गिर गई। तो वो कहते हैं कि ठीक है कोई बात नहीं, तुम अब ठीक हो? वो कहती है हाँ। और वो घर आती है और वो पूरी तरीके से डरी हुई थी। अब सोचती है कि इस बात को मैं आशीष से कहूँ या मैं अपने ससुर को बताऊँ, मेरे बात पे कौन विश्वास करेगा। तो वो हिम्मत करके वो सोचती है अगर आज मैं नहीं बताई तो किसी एक की जान जानी ही जानी है, इसलिए वो हिम्मत करती है और Rajiv को कहती है कि पापा जी मैं एक बात बताना चाहती हूँ, आपको विश्वास हो या ना हो, लेकिन आज मैं आपको बता के रहूँगी। तो वो कहते हैं कि क्या? तो रात की सुनी हुई उसने सारी बात बता दी। वो विश्वास नहीं करता है Rajiv, लेकिन एक चीज़ वो भी नोटिस कर रहा था कि rechal पर डे नाइट को कहीं जाती थी। तो वो कहता है कि अगर तुम्हारी बात गलत हुई तो मैं तुम्हें इस घर से बाहर निकाल दूंगा, मेरी पत्नी ऐसी नहीं है। तो आशीष की पत्नी कहती है कि ठीक है पापा जी, अगर ऐसी बात हुई तो मैं खुद घर छोड़ दूंगी, आप आजमा लो, आज उनकी लास्ट डेट है, आज आपकी बलि वो लेके रहेंगे। Rajiv कहता है कि ठीक है मैं तोड़ निकालता हूँ। तो वहाँ पे एक पंडित जी थे, बहुत ही ज्ञानी, वो उनके पास जाते हैं, कहते हैं कि इसका अगर मान लीजिए, वो ये नहीं कहते कि मेरे घर में ही ऐसा चल रहा है, वो कहते हैं अगर ऐसा हो कोई बलि लेना चाहे तो क्या करना चाहिए। तो पंडित जी बताते हैं कि उस अगर वो नॉर्मली लेके नहीं जाते हैं, पहले वो आती है और तुम्हारे पास से तुम्हारा जो जिसका भी हो जो सीखती है वो दिल को निकाल लेगी, वो बिल्ली बन के आएगी। तो वो सोचता है कि मैं भी मन में सोचता है कि ऐसा मेरे साथ हो रहा है, लेकिन ये rechal ही कर रही है, ये वो कॉन्फिडेंस के साथ नहीं कह सकता था। तो वो सोचता है कि मैं क्या करूँ। तो पंडित जी कहते हैं कि हाँ उसी समय उस समय उसे अगर मार दिया जाए तो वो कुछ नहीं कर सकती। तो इधर जो Rajiv आता है घर, कहता है आज मैं छोड़ूंगा नहीं, आज मुझे जानना है कि ये किसकी करामत है, आ, बहू सच कह रही है झूठ कह रही है, इस बात को जानना बहुत ज़रूरी है। वो सोने का एक्टिंग करता है और ठीक रात के यही करीब डेढ़ बजे उसने फिर से देखा कि वो बिल्ली आती है और आने के साथ ही वो उसके सीने पे बैठती है और बैठने के साथ ही वो अपना पंजा ऐसे मारने ही वाली थी।
कि उस Rajiv की नींद खुल जाती है। वो सोया हुआ नहीं था, उसने अपनी आंखें खोल दी और जो बिल्ली थी वो पंजा ऐसे मार के तंत्र विद्या से ही वो दिल निकालने वाली थी। लेकिन एट ए टाइम Rajiv आंखें खोल देता है और वो बिल्ली इतने पे रुक जाती है। तो Rajiv ने अपने हाथ में छुपा करके एक डंडा रखा हुआ था, उसने जोरदार डंडा उसके कमर पे दे मारा और मारते ही वो उठ के खड़ा हुआ और उसने फिर से एक डंडा मारा। वो बिल्ली भागने की कोशिश करती है, उस पर अटैक करने की कोशिश करती है, लेकिन Rajiv जो था वो मौका नहीं देता है, क्योंकि पंडित जी ने कहा था कि उसे मौका मत देना। और उसने ताबड़तोड़ मारना चालू किया और मारते मारते इतना मारते मारते Rajiv जो है कि उसे तंत्र पढ़ने या मंत्र पढ़ने के लिए समय नहीं देता, वो लगातार मारता ही जाता है कि वो बिल्ली किसी तरीके से भागना चाहती है लेकिन वो भाग नहीं पाती है, क्योंकि ये उस पर अचानक हमला हुआ था, इस बात की उसने कल्पना नहीं की थी। और जो होता है, अब Rajiv की बारी थी चौंकने की। वो जब बहुत ज़्यादा डिमोरलाइज हो जाती है तो वो अपने असली रूप में आ जाती है और वो rechal बन जाती है। ये देख करके Rajiv बहुत बुरी तरीके से कांप जाता है और उसकी जो होती है पसीने आने लगते हैं कि ये मैं क्या देख रहा हूँ, मेरी पत्नी बिल्ली कैसे बन गई थी। और Rajiv उसे पकड़ लेता है उसके गले को और कहता है कि ये तू करने क्या वाली थी और तू मेरी पत्नी नहीं हो सकती है। rechal कहती है कि मैं आपकी ही पत्नी हूँ और वो उसके पैरों पे गिर जाती है कि मुझे माफ़ कर दीजिए। Rajiv कहता है कि मैं कैसे माफ़ कर दूँ, क्या पता आज तूने नहीं मारा कल तू मुझे मार दे। तो वो कहती है कि अब वो लोग मुझे मार देंगे, मेरे जितने भी लोग हैं। तो Rajiv उसका तोड़ निकालने के लिए पंडित जी के पास जाता है। तो पंडित जी कहते हैं कि अब ये पागल हो जाएगी, इसकी सिद्धियाँ ख़त्म करने के लिए वो कुछ देते हैं कि इसे पिलाओ और इसकी सिद्धियाँ ख़त्म हो जाएगी, ये सब भूल जाएगी। तो वो ऐसा ही करता है और rechal जो होती है वो ठीक तो हो जाती है लेकिन दिमाग से डिस्टर्ब हो जाती है। तो thanks for watching this story guys. मैं फिर से आपके लिए एक नई स्टोरी लाऊंगी और अगर आपको ye story अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।